नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रांची हिंसा मामले में पाँच गिरफ्तार, चार घंटे दुकान खोलने की मिली छूट। रांची हिंसा मामले में पुलिस ने पाँच आरोपियों को गिरफ्तार किया है। वहीं घायल सात नामजद आरोपियों का इलाज चल रहा है। पुलिस ने अब तक बयालीस ठिकानों पर छापेमारी कर चुकी है। इस घटना के बाद शहर के छह थानों में धारा एक सौ चौवालीस लागू है। इस दौरान चार घंटे दुकान खोलने की छूट दी गई है। बता दें कि रांची के डेली मार्केट, कोतवाली, हिंदपीढ़ी, लोअर बाजार सहित छह थाना क्षेत्र में अगले आदेश तक निषेधाज्ञा लागू है। रांची पुलिस ने हिंसा मामले में पाँच आरोपियों की गिरफ्तारी की जानकारी दी है। इनके अनुसार विशेष अनुसंधान दल ने इन पाँच आरोपियों की गिरफ्तारी की है। मौसम केंद्र रांची की ओर से राज्य के छह जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने इन जिलों में अगले एक से तीन घंटे के भीतर मेघ गर्जन, बारिश और वज्रपात होने की आशंका जताई है। बता दें, बिरसा मुंडा एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र से जारी किए गए अलर्ट के बताया गया है कि धनबाद और गिरिडीह में एक से तीन घंटे के भीतर मेघ गर्जन, वर्षा और वज्रपात होगी। इसके साथ ही बोकारो, गुमला, लातेहार, रांची, हजारीबाग, रामगढ़ और लोहरदगा जिले में मेघ गर्जन, वर्षा और वज्रपात की आशंका जताई है। वहीं इन जिलों में हवा की रफ्तार तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। कमजोर छात्रों को पढ़ाएँगे सेवानिवृत्त शिक्षक। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कमजोर बच्चों को सेवानिवृत्त शिक्षक पढ़ाएँगे। उनके लिए इंटरजेनरेशनल लर्निंग लागू की जाएगी। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इसके लिए स्वयंसेवी संस्था हेल्दी एजेंसी इंडिया से करार किया है। सोमवार को शिक्षा सचिव राजेश शर्मा की उपस्थिति में परिषद और संस्था के पदाधिकारियों ने इस पर हस्ताक्षर किए। संस्था के साथ हुए करार के तहत कक्षा छः से आठ के कमजोर बच्चों को सेवानिवृत्त शिक्षक बुजुर्ग पढ़ाएँगे। उनका उद्देश्य बच्चों का शैक्षणिक विकास तथा उनके स्कूल छोड़ने पर रोक लगाना है। परिषद के पदाधिकारियों के अनुसार इंटरजेनरेशनल लर्निंग एक पूरक शैक्षणिक वितरण मॉडल है, जिसे जेरियाट्रिक मेडिसिन एम्स नई दिल्ली के प्रोफेसर डॉक्टर प्रसून चटर्जी द्वारा डिजाइन किया गया है। रांची हिंसा की जांच शुरू। रांची में जुमे की नमाज के बाद बवाल, उपद्रव, पत्थरबाजी व गोलीबारी की जांच के लिए राज्य सरकार के निर्देश पर आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव डॉक्टर अमिताभ कौशल के नेतृत्व में गठित दो सदस्यीय टीम ने सोमवार को रांची के मेन रोड व आसपास की घटना स्थल की भौगोलिक स्थिति की जानकारी ली। डॉक्टर अमिताभ कौशल के साथ जांच टीम के उनके सहयोगी एडीजी अभियान संजय आनंदराव लाठकर भी थे। दोनों ही अधिकारियों ने घटना के दिन मौके पर मौजूद थानेदारों, डीएसपी व शहर अंचलाधिकारियों के अलावा रांची नगर निगम के अधिकारियों को घटनास्थल पर बुलाया और उनके साथ पूरी भौगोलिक स्थिति की जानकारी ली।
बालू के टास्क जांच होगी, सरकार का बड़ा फैसला। राज्य में उपलब्ध बालू के टास्क से कहीं अधिक बालू की बुकिंग कर ली गई है। आम उपभोक्ताओं से लेकर निर्माण उद्योग से संबंधित कंपनियों ने भी बुकिंग की है। इस कारण से अब राज्य सरकार पहले से निजी कंपनियों को आवंटित बालू के टास्क की अद्यतन जानकारी लेगी और वहां से बालू का उठाव कर सभी को इसकी उपलब्धता सुनिश्चित करेगी। फिलहाल खूंटी से बालू आपूर्ति बिल्कुल बंद हो चुका है और एक से दो दिन में गुमला से बालू आपूर्ति की शुरुआत की जानी है। बता दें, Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम कम दर पर बालू उपभोक्ताओं को उपलब्ध करा रहा है। यह बालू निगम के सत्रह घाटों से संबंधित टास्क यार्ड में उपलब्ध है। रांची हिंसा पर राज्यपाल का सख्त तेवर। राज्यपाल रमेश बैस पिछले दिनों रांची के मेन रोड में उग्र विरोध प्रदर्शन के दौरान हुई पत्थरबाजी और तोड़फोड़ की हिंसा घटना पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि किसी भी हाल में एक भी उपद्रवी बख्शे नहीं जाने चाहिए। इस घटना के लिए जो भी दोषी हो उनके विरुद्ध शीघ्र कानूनी कार्रवाई हो। राज्यपाल ने सोमवार को राज्य के पुलिस महानिदेशक नीरज सिन्हा, एडीजी अभियान संजय आनंद लाटकर के अलावा रांची के उपायुक्त छवि रंजन तथा वरीय पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र झा को राजभवन बुलाकर न केवल उक्त घटना को रोकने के लिए की गई आवश्यक कार्रवाई की जानकारी ली, बल्कि घटना के बाद अब तक की गई कार्रवाई के बारे में भी पूछताछ की। जेएसएससी ने तकनीकी पदों पर भर्ती परीक्षा तीन जुलाई को। विभिन्न विभागों में तकनीकी पदों पर होने वाली नियुक्ति के लिए Jharkhand डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा अब तीन जुलाई को होगी। पहले यह परीक्षा 26 जून को प्रस्तावित थी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने सोमवार को परीक्षा की तिथि में संशोधन संबंधी सूचना जारी कर दी है। यह परीक्षा अब तीन जुलाई को दो पालियों में आयोजित होगी। इसके लिए पूर्व में ही रांची, बोकारो तथा पूर्वी सिंहभूम में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी 24 जून से प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। आयोग के अनुसार प्रवेश पत्र डाक से नहीं भेजा जाएगा। कोरोना संक्रमण से बचाव की करे तैयारी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने Jharkhand में कोरोना टीकाकरण की गति बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभिन्न राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि हर घर दस्तक अभियान दो के तहत स्कूली बच्चों तथा बुजुर्गों का कवरेज बढ़ाया जाए। उन्होंने कोरोना संक्रमण को लेकर सतर्कता बरतते हुए सभी प्रकार के एहतियाती कदम उठाने के भी निर्देश दिए।
पारा शिक्षकों व अनुबंध शिक्षा कर्मियों को आरक्षण। राज्य में प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए हाल ही में गठित Jharkhand सहायक आचार्य नियुक्ति एवं सेवा शर्त नियमावली 2022 से सहायक आचार्य के पद पर होने वाली नियुक्ति में सर्व शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत तमाम अनुबंध कर्मियों को आरक्षण का लाभ मिल जाएगा। इनमें पारा शिक्षक के अलावा बीआरपी, सीआरपी तथा सर्व शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत राज्य, जिला एवं प्रखंड स्तर पर कार्यरत तमाम अनुबंध कर्मी शामिल हैं। बता दें, सहायक आचार्य के कुल पदों में 50 प्रतिशत पद इनके लिए आरक्षित होंगे। अभी तक प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति में सिर्फ पारा शिक्षकों को ही 50 प्रतिशत आरक्षण मिलता था। वोट के कारण रांची हिंसा में नहीं हो रही गिरफ्तारी, बीजेपी। रांची हिंसा पर अब सियासत भी शुरू हो गई है। बीजेपी विधायक सीपी सिन्हा ने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि देश के अंदर लोकतंत्र है, हर व्यक्ति और संस्था को इस लोकतंत्र में धरना प्रदर्शन करने का अधिकार है, पर उन्मादी होकर हरवे हथियार और पत्थर लेकर धार्मिक स्थल पर तोड़फोड़ की अनुमति नहीं दी जा सकती। सुरक्षा कर्मियों पर इनको रोक की जिम्मेदारी है। ईडी ने प्रेम प्रकाश को किया तलब। राज्य के पूर्व खनन सचिव पूजा सिंघल से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के केस में ईडी ने सोमवार को प्रेम प्रकाश उर्फ पीपी से कई घंटे पूछताछ की। ईडी ने बीते सप्ताह भी प्रत्येक दिन प्रेम प्रकाश से पूछताछ की थी। सोमवार की दोपहर से देर शाम तक ईडी ने उससे पूछताछ की। ईडी की टीम प्रेम प्रकाश से सत्ता के करीबियों से संबंध, इस संबंध के इस्तेमाल कर ट्रांसफर, पोस्टिंग में अवैध कमाई, जमीन में निवेश संबंध कई पहलुओं पर पूछताछ की है। सांसदों से हर साल एक एक गाँव गोद लेने की अपील। ग्रामीण विकास विभाग के सचिव डॉक्टर मनीष रंजन की अध्यक्षता में सांसद आदर्श ग्राम योजना और मुख्यमंत्री स्मार्ट ग्राम योजना की राज्य स्तरीय समीक्षा बैठक हुई। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की गई समीक्षा में डॉक्टर मनीष ने निर्देश दिया कि संबंधित उप विकास आयुक्त अपने अपने जिला के सांसदों से हर वर्ष एक एक ग्राम पंचायत का चयन करने के लिए अनुरोध करें। जिला स्तरीय समन्वय समिति की कोरोना काल से लंबित बैठकों को जल्द आयोजित करें और चयनित ग्राम पंचायत के लिए स्वीकृत ग्राम विकास योजना के लंबित स्कीमों को जल्द पूरा करें। कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं के लिए ऑनलाइन कोर्स 31 अगस्त तक नामांकन। Jharkhand में ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं के लिए ऑनलाइन कोर्स शुरू होगा। इसके लिए 31 अगस्त तक वे ऑनलाइन नामांकन करा सकेंगे। राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद की ओर से स्वयं पोर्टल पर संबंधित विषय के ऑनलाइन कोर्स के लिए नामांकन करा सकेंगे।
बता दें, Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने सभी जिलों को इसके लिए निर्देश दे दिए हैं। ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र छात्रा लेखा शास्त्र, व्यवसाय, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, अर्थशास्त्र, गणित, भूगोल, भौतिकी, मनोविज्ञान, अंग्रेजी और समाजशास्त्र के लिए नामांकन करा सकेंगे। सात अक्टूबर तक इसकी ऑनलाइन क्लास चलेगी। बीसीसीएल के नाम पर चार सौ चौहत्तर पदों पर फर्जी वैकेंसी। बीसीसीएल के नाम पर ओवरमैन, माइनिंग सरदार एवं सर्वेयर के कुल चार सौ चौहत्तर पद पर फर्जी वैकेंसी निकाली गई है। वैकेंसी से संबंधित दस्तावेज एवं आवेदन सोशल मीडिया पर वायरल है। मामले पर बीसीसीएल कर्मी विभाग की ओर से बात करने पर बताया कि फिलहाल बीसीसीएल की ओर से ऐसी कोई वैकेंसी जारी नहीं की गई, यानी यह वैकेंसी फर्जी है। बेरोजगार युवाओं को ठगने के लिए इस तरह की वैकेंसी जारी की गई है। बता दें कि बीसीसीएल में माइनिंग सरदार ओवरमैन की जरूरत है। वैसे कंपनी की ओर से नीतिगत निर्णय लिया गया है कि सरप्लाइन मैन पावर को प्रशिक्षण देकर विभागीय स्तर पर कर्मियों से पद भरे जाएंगे। मांडर विधानसभा वोटर्स को जागरूक करने के लिए रंगोली प्रतियोगिता। मांडर विधानसभा उपचुनाव 2022 में अधिक से अधिक मतदाताओं की सहभागिता हो, इसके लिए लगातार मतदाता जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। मांडर विधानसभा क्षेत्र के सभी पांच प्रखंडों में स्वीप के तहत विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसके तहत स्कूली छात्रों द्वारा प्रभात फेरी निकाली जा रही है। वहीं रंगोली प्रतियोगिता का आयोजन कर मताधिकार के इस्तेमाल का संदेश दिया जा रहा है। बारिश के पानी को सहेजने के लिए Jharkhand में बन रहे तालाब। Jharkhand में मिशन अमृत सरोवर के तहत सरोवरों यानी तालाब का निर्माण कराया जा रहा है। इसका उद्देश्य बारिश के जल को सहेजना है। इसके तहत हर जिले में कम से कम पचहत्तर अमृत सरोवर का निर्माण या जीर्णोद्धार का कार्य शुरू हो गया है। शहीदों व स्वतंत्रता सेनानियों के गांवों को इसमें प्राथमिकता दी जा रही है। नागरिकों की सहभागिता बढ़ाने के लिए स्वाधीनता सेनानियों, उनके पारिवारिक सदस्यों या शहीद सैनिकों के परिजनों या पद्म पुरस्कार से सम्मानित लोगों द्वारा अमृत सरोवर के कार्य का शुभारंभ कराने का प्रयास किया जा रहा है। जगन्नाथपुर रथ मेला को लेकर हाई कोर्ट में पीआईएल दाखिल। Ranchi में रथ मेला के आयोजन को लेकर Jharkhand हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है। एडवोकेट एसोसिएशन Jharkhand हाई कोर्ट के पूर्व कोषाध्यक्ष धीरज कुमार ने रथ मेला के आयोजन को लेकर हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर की है। इनके माध्यम से उन्होंने रथ मेला के आयोजन को लेकर उपायुक्त छवि रंजन द्वारा जारी आदेश को निरस्त करने की मांग की गई है।
Ranchi के निजी स्कूलों में एडमिशन की दौड़ शुरू। राजधानी के निजी स्कूलों में ग्यारहवीं की क्लास में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। एडमिशन फॉर्म ऑनलाइन और ऑफलाइन उपलब्ध है। फॉर्म शुल्क 500 से 2500 रुपये तक उपलब्ध है। कई स्कूलों में प्रवेश परीक्षा के आधार पर एडमिशन होगा। कई स्कूलों में फर्स्ट टर्म परीक्षा में मिले मार्क्स के आधार पर एडमिशन हो रहा है। Jharkhand कांग्रेस का विरोध प्रदर्शन। कांग्रेस नेता राहुल गांधी को नेशनल हेराल्ड केस में समन जारी होने के बाद Jharkhand कांग्रेस नेता प्रदेश मुख्यालय में जुट गए। Ranchi शहर में निषेधाज्ञा लागू होने के कारण प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने विरोध प्रदर्शन की जगह में बदलाव करने का फैसला लिया। पार्टी का सख्त निर्देश है कि सभी लोग अपने पार्टी के जिले मुख्यालय में प्रदर्शन करेंगे। राज्य में कांग्रेस कोटे से मंत्री अपने अपने प्रभार जिलों का नेतृत्व कर रहे हैं। Ranchi के निजी स्कूलों में गर्मी की छुट्टी बढ़ाई। राजधानी के निजी स्कूलों में गर्मी की छुट्टी बढ़ा दी गई है। शुक्रवार को राजधानी Ranchi में हुई पत्थरबाजी की घटना के मद्देनजर यह निर्णय लिया गया। स्कूल प्रबंधकों का कहना है कि जिला प्रशासन द्वारा स्कूल खोलने को लेकर कोई दिशा निर्देश नहीं दिया गया, लेकिन बच्चों की सुरक्षा को देखते हुए गर्मी की छुट्टी बढ़ा दी गई है। धन्यवाद।